इस वीडियो में NCERT 10th class math प्रश्नावली 2.3 का प्रश्न नंबर 3 जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हम लोग समझने वाले हैं। तो चलिए आइए ध्यान से देखिएगा। question number 3 है तीन एक्स का पावर चार प्लस छः एक्स का पावर तीन माइनस दो एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स माइनस पाँच के अन्य सभी शून्यक ज्ञात कीजिए। यदि इसके दो शून्यक पाँच बटा तीन अंडर रूट और माइनस पाँच बटा तीन अंडर रूट दिए गए हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये जो बहुपद हमारा है ये, ये चार घात में है, अर्थात द्विद्विघाती बहुपद है। तो इसके कितने शून्यक होंगे जानते हैं हम लोग कि चर का पावर जितना होता है अधिकतम शून्यक उतने होते हैं। तो इसके चार शून्यक होंगे। चार में से दो शून्यक यहाँ पर दिए गए हैं और कह रहा है कि शेष शून्यक, इसका मतलब है कि हमें शेष और दो शून्यक ज्ञात करने हैं। आइए चलिए प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले एक रूल होता है कि जो शून्यक है अगर चर में से उसे घटाया जाए तो वो उसका एक गुणनखंड होता है। जैसे अगर किसी बहुपद का शून्यक ए है और वह बहुपद x चर में है तो इसका मतलब है कि x घटाओ a इसका एक गुणनखंड होगा। देखिए ये जानना बहुत जरूरी है, इसी पे ये मैथ बनेगा। अगर जान लेते हैं आप, इसे समझ जाते हैं तो समझिए कि बिल्कुल ही अपने तरीके से आप बना सकते हैं। और अगर यहाँ माइनस ए है और ये शून्यक है तो यहाँ प्लस होगा। समझ में आ गया। यहाँ पर दो शून्यक दिया हुआ है, पाँच बटा अंडर रूट तीन और माइनस पाँच बटा तीन अंडर रूट, ठीक है। तो यहां पर हल देखेंगे, चूंकि अंडर रूट पाँच बटा तीन और माइनस अंडर रूट पाँच बटा तीन दो शून्यक हैं। यहां पर पाँच बटा तीन अंडर रूट और माइनस पाँच बटा तीन अंडर रूट दो शून्यक हैं। तो x ये प्लस है तो माइनस पाँच बटा तीन तथा x ये माइनस है तो प्लस पाँच बटा तीन, ये दो जो यहां पर हमने लिखा ये गुणनखंड होंगे।
गुणनखंड होंगे। दो गुणनखंड ये किसके होंगे? तो ये जो हमारा बहुपद दिया हुआ है इसके ये दो गुणनखंड होंगे। अब जब दो गुणनखंड होंगे तो दोनों को गुणा करते हैं और इसमें भाग देंगे, और जो भागफल आएगा वो भी इसका एक गुणनखंड होगा। ठीक है, तो भागफल हमारा द्विघात के रूप में आएगा और उसका भी गुणनखंड कर लेंगे तो शेष हमारा दो शून्यक और प्राप्त हो जाएगा। आइए देखा जाए, अब इसको यहां पर गुणा करते हैं, x माइनस पाँच बटा तीन, एक्स प्लस पाँच बटा तीन, ये दोनों अंडर रूट में है। ठीक है, ये a माइनस बी और a प्लस बी के फॉर्म में आ गया। ठीक है, तो क्या होता है, ए स्क्वायर अर्थात एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बटा तीन है यहाँ, और अंडर रूट है और स्क्वायर है, दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा पाँच बटा तीन। यहाँ पर इस तरह से होगा, रूट है और स्क्वायर है, तो अगले स्टेप में हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बटा तीन। स्पष्ट है। अगले चरण में इसको देखते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं, तो तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बटा तीन इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर एक बटा तीन जो है इसमें एक्स नहीं है, तो ये हो जाएगा अचर पद, और कोष्ठ में क्या बचेगा, यहाँ ब्रैकेट में बचा तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच, ये एक गुणनखंड हुआ हमारा, ये गुणनखंड हुआ। अब ये तो अचर पद हो गया, ये एक बटा तीन, इससे तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच ये जो है ये बड़े घात वाला जो बहुपद है इसमें भाग की क्रिया करेंगे और भागफल प्राप्त करेंगे। इसके बाद अगला प्रोसेस थोड़ा सा लंबा जरूर है, स्टेप बाय स्टेप समझिएगा, बिल्कुल ही कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। ये प्रश्न एक दो बार परीक्षा में पूछा भी जा चुका है, तो आप ध्यान से देखिएगा। अब ये जो बहुपद है इस बहुपद में इतना से हम भाग दे देंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच, और ये बहुपद कितना है? तीन एक्स का पावर चार जोड़ छः एक्स का पावर तीन माइनस दो एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स माइनस पाँच, ये है।
इतना। अब आइए इससे भाग दिया जाए, क्या होगा, यहाँ है तीन एक्स स्क्वायर और यहाँ है तीन एक्स का पावर चार, तो क्या होगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो हो जाएगा तीन एक्स का पावर चार माइनस पाँच एक्स स्क्वायर। ध्यान से देखना है इसको, माइनस, ये माइनस है तो प्लस, ये कैंसिल हो गया। यहाँ छः का पावर छः एक्स का पावर तीन, अब दो एक्स स्क्वायर है, यहाँ प्लस पाँच एक्स स्क्वायर है, क्या हो जाएगा प्लस तीन एक्स स्क्वायर, चूंकि भाग के क्रिया मैं पहले ही बता चुका हूँ, माइनस यहाँ है दस एक्स, तो माइनस दस एक्स माइनस पाँच। अगले स्टेप में यहाँ छः एक्स क्यूब है, यहाँ तीन एक्स स्क्वायर है, तो दो एक्स से प्लस दो एक्स तो हो जाएगा छः एक्स क्यूब और प्लस दो एक्स से माइनस पाँच में करेंगे तो माइनस दस एक्स, यहाँ हो जाएगा माइनस, यहाँ हो जाएगा प्लस, ये पद कैंसिल हो जाएगा। अब प्लस दस माइनस दस ये भी समाप्त हो जाएगा, बचा क्या तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच। ऐसे प्रश्न में शेषफल बिल्कुल शून्य आता है क्योंकि तभी ये पूर्ण रूप से गुणनखंड हो पाएगा। तो यहाँ हो जाएगा एक करेंगे यहाँ प्लस एक तो हो जाएगा वही तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच, यहाँ माइनस यहाँ प्लस, ये कट जाएगा, बचा क्या शेषफल जीरो। अब जब यहाँ शेषफल क्या हो गया जीरो हो गया, इसका मतलब है कि ये जो हमने भाग दिया है एक ये हुआ, तो ये कहाँ से आया है, ये आया है x माइनस पाँच बटा तीन अंडर रूट और एक आया है x plus under root पाँच बटा तीन, इससे और एक हमें गुणनखंड प्राप्त हुआ द्विघात के रूप में, जो कि इसे कहेंगे भागफल एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक। ठीक है, अब अगले स्टेप में क्या करेंगे इसका, तो इसका भी अब गुणनखंड निकाल लेंगे। ठीक है, यहां देखा जाए ये है एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस वन, चूंकि हम जानते हैं कि इससे और इसमें गुणा करेंगे और यहाँ एक अचर पद है उससे गुणा करेंगे तो हमें इतना मिल जाएगा, क्योंकि भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेषफल ये होता है। ठीक है, आइए देखते हैं। तो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक ये हो गया। अब चाहे तो सूत्र पर बैठा दें या गुणनखंड कर दें, चलिए गुणनखंड ही कर दिया जाए, तो हो जाएगा x square plus x plus x और प्लस वन, ये हो जाएगा। दो दो को लेके कॉमन निकाल लेंगे तो हो जाएगा यहाँ एक्स x प्लस वन इतना में और एक इतना में, प्लस एक ले लेंगे x प्लस वन, तो ये हो जाएगा अगले स्टेप में, ये तो हो गया x प्लस वन दोनों में है, तो x प्लस वन और यहाँ इसमें बचेगा x, इसमें प्लस वन, तो x प्लस वन। अब दोनों एक समान आ गया तो दोनों को बारी बारी से जीरो जब करेंगे तो शून्य क्या होगा, शून्य क्या होगा, यहां देख लिया जाए, शून्यक होगा जब x प्लस वन बराबर जीरो तो x बराबर माइनस वन, जब x प्लस वन बराबर जीरो तो x बराबर माइनस वन। दोनों को बारी बारी से जीरो करेंगे तो क्या हो गया, x का दो और मान आ गया, एक आ गया माइनस वन और एक आ गया माइनस वन, दोनों ही माइनस वन माइनस वन आ गया। तो शेष शून्यक हमारा क्या प्राप्त हुआ यहाँ, माइनस वन माइनस वन। तो इस तरह से यहाँ पर शेष शून्यक minus one comma minus one. तो मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा। ये प्रक्रिया जो है भाग का मैं पहले ही बता चुका हूं सारे प्रश्नों में, अगर इसमें दिक्कत है तो आप पहले का वीडियो देखिए। यहाँ नया चीज़ समझने वाला यही है कि जो भी इस तरह का दो दिया हुआ रहे तो जो प्लस है यहाँ x माइनस हो जाएगा और जो माइनस है x प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये x चर में है। अगर t में रहता या y में रहता तो यहाँ y या t जो भी रहता लिखते यहाँ पर, और दोनों को गुणा कर देंगे और जितना आएगा गुणनफल उससे इसमें भाग दे देंगे, बस यही काम है हमारा। और जो भागफल आएगा उसको फिर गुणनखंड करके दो गो शून्य प्राप्त कर लेंगे। तो मुझे आशा है कि ये पूरा समझ में आया होगा। मैंने कोशिश किया है कि एक ही साथ सारा सॉल्यूशन दिया है ताकि आप इसका चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो समझ में आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फिर आगे प्रश्न हम लोग समझेंगे, बढ़िया से जानेंगे। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।